हेलो बच्चा party, a very good morning to all of you. स्वागत है आपका physics की दुनिया में अपने प्यारे से channel Edumania, where learning begins with Kaushal sir. Okay, तो लास्ट टाइम वाली बात वही रिपीट कर रहा हूं, कौन सी फैमिलियर हो गए हैं मास्क वाली, मेरा अपना सुरक्षा कवच। आप सभी से गुजारिश है घर पर रहें, सुरक्षित रहें, आवश्यकता हो तभी बाहर जाएं। इसी संदेश के साथ शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग बहुत ही प्यारा topic, image formation by concave spherical mirrors. सबसे पहले क्या ये देखें, दिखाई दे रहा है क्या है इस साइड? पॉलिश है, कौन से कलर की, कौन से कलर की? और कबूतर यहाँ दिखे है जी, ये तो है नहीं, ब्लू कलर की पॉलिश, इस साइड रिफ्लेक्टिंग सरफेस। तो ये होता है आपका concave mirror. बाय टचिंग कैसे पहचान कर सकते हैं, कैसे पहचान कर सकते हैं? बीच में से गड्ढा सा मिलेगा, जैसे पाम होती है ना आपकी हथेली, ऐसे ऐसे, ये होता है कौन सा कंकेव spherical mirror है ये। ओके, तो इसके द्वारा इमेज फॉर्मेशन के लिए पहले हम क्या पढ़ेंगे कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होगा, यहां पर ऐसे दूर है काफी इससे, इन्फिनिटी का मतलब अमेरिका नहीं जाना आपने। ओके, फिर यहां पर लेके आएंगे, फिर यहां पर, फिर यहां पर, फिर यहां पर, ऐसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट केसेस हम इसके पढ़ेंगे। तो वन बाय वन पढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुछ बेसिक रूल्स बताए थे जो आपको पहली वीडियो में, उनको फॉलो आपने करते जाना है। ओके, तो image formation by concave spherical mirror. तो पहला केस उसमें लिखना, चार बातें ध्यान रखनी है। Position of object, position of object at infinity, at infinity कहां पर रखेंगे जी शुरू में? इन्फिनिटी पे। कहां पर रखेंगे बच्चों? ऑब्जेक्ट होगा हमारा इन्फिनिटी पर, दूर होगा काफी। ओके, फिर आ जाएगा क्या, ये चार तो याद रख लो जी। पोजीशन ऑफ, पोजीशन ऑफ किस चीज की? इमेज। इमेज कहां बनेगी भैया? प्रिंसिपल फोकस में बताया था सर आपने, तो at F, at F, F का मतलब फोकस पर बनेगी। कहां पर बनेगी? फोकस पर बनेगी। ओके, फिर नेक्स्ट साइज, आकार कैसा होगा इमेज का? पॉइंट साइज्ड होगी जी, point sized, highly diminished, highly diminished, highly diminished, बिंदु के आकार की होगी। डिमिनिश्ड वर्ड का मतलब होता है छोटी होगी काफी। और नेचर, लास्ट में नेचर, प्रकृति कैसी होगी, प्रकृति कैसी होगी प्रतिबिंब की, यानी कि नेचर कैसा होगा हमारा इमेज का, रियल और इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी बच्चों। कैसी होगी? रियल माने वास्तविक, हिंदी में रियल का इमेज का मतलब भी बताया था, जो इमेज स्क्रीन के ऊपर आ सकती है वो इमेज रियल होती है। इन्वर्टेड का मतलब उल्टी होगी। कैसी होगी? उल्टी, वास्तविक एवं उल्टी होगी। ओके, ये बात समझ में आई। पहला केस क्या है? पोजीशन कहां पर है ऑब्जेक्ट की? इन्फिनिटी पर। इमेज कहां बनी है? फोकस पर। साइज कैसा? पॉइंट साइज्ड है, हाईली डिमिनिश्ड है, नेचर रियल और इन्वर्ट है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल वही जो मैंने पूछा भी था, कमेंट बॉक्स में बताना है आपने, जो बच्चे, अ, पेपर बर्न करते हैं ना, वो लेंस सा लेकर के देखा होगा ना, अखबार जलाते कागज का टुकड़ा कोई ले लेता है तो वहां पर एक टिकारी सी बने है, मतलब एक ब्राइट स्पॉट सा बना है ना, जहां पर अखबार जलना शुरू हुआ है, वो एक्चुअली क्या है, सन की इमेज है जो नीचे बनी हुई ना। अरे ऐसे देखा होगा, यहाँ लेंस रख लेते हैं, यहाँ पर पेपर है, ये यहाँ ब्राइट एक सपोर्ट सा बन गया है, तो ये क्या है सपोर्ट एक्चुअली में सन की इमेज है। क्या है ये? सन की इमेज। क्या है ये? सन की इमेज है। ओके, तो इस टाइप का यहां पर पहला रे डायग्राम हमारा बनेगा। ओके, तो बनाते हैं जी। एक्चुअली में इस साइड लिख लेंगे आगे, वहीं पर साथ के साथ समझा देंगे। तो इसको पहले उतार लेना जी, पहले केस को, सेकंड में साथ के साथ वो बन जाएंगे दोनों। ओके, तो यहां पर हम बना लेते हैं पहला concave mirror अपना। ये concave mirror हो गया बच्चों। पहले दो सारे ये स्टेप ऐसे ही पोल से लाइन लेकर जानी है, प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी ये। ओके, तो यहां से इन्फिनिटी से रे दिखानी है बस आपने, कोई भी तीन या चार रे आप ऐसे मर्जी से दिखा सकते हैं। तो ये पॉइंट है मान लीजिए आपका एफ, तो इस पे ऐसे रे दिखा देनी है आपने। ओके, तो ये आपका पहला केस है, ऐसे एरो लगाने हैं, ये, ये है this is the first case. यहां पर इमेज बनी हुई है, यहां से ऑब्जेक्ट मान लीजिए आपका एट इन्फिनिटी, कहां पर है ये? At infinity, at infinity. Okay, focus पर इमेज बन गई है। ये क्या बनी है आपकी यहां पर इमेज। ये क्या है आपका concave mirror, ये पोल है, एम एन मिरर है। ओके, बिल्कुल सिंपल सा केस था। अब इन्फिनिटी से कहां पर लेके आएंगे? सी से परे, सी से परे। तो ये इमेज उतार लेनी आपने। सेकंड केस देखें, अब मिरर की तरफ चलते आएंगे जी, मिरर की तरफ चलते आएंगे। तो जितना आप मिरर की तरफ ऑब्जेक्ट को ऐसे लेकर जाएंगे, इमेज आपकी इतनी उधर जाती जाएगी। तो सेकंड केस में क्या है, position of object, position of object कहां पर होगी? बियॉन्ड सी, बियॉन्ड सी यानी कि सी से परे, बियॉन्ड सी, सी से परे होगी। अब सेकंड केस में वही लिखना है, पोजीशन ऑफ इमेज, इमेज कहाँ बनेगी भाई, तो किसके बीच में बन जाएगी, बिटवीन, बिटवीन किस किस के बीच में बनेगी बोलिए, C and F, between C and F. Okay, उसके बाद वही size of image, size of image कैसा होगा, डिमिनिश्ड होगी जी, डिमिनिश्ड यानी कि स्मॉल साइज होगा, कैसा होगा, स्मॉल साइज। और लास्ट में nature of image, nature of image कैसा होगा, real and inverted, real and inverted, real and N है जी, रियल एंड इन्वर्टेड होगा बच्चों। Position of object beyond C, position of image between C and F, size of image diminished और nature of image real and inverted. Okay, तो इसके लिए डायग्राम बनाते हैं। सेकंड उतारना जिसने उतार सकता है जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी, एक चार नंबर में या तीन में बनाना आता है एग्जाम में, तो आपने पोजीशंस के लिए इमेज ध्यान रखनी कहां पर बनेगी। ओके, तो दो तरीके से मैं इसको बनवा रहा हूं, एक जो आपकी बुक के अंदर दिया है, एक मैं बनवाऊंगा, दोनों ही करेक्ट हैं कि कोई भी आप बना सकते हैं। तो पहले वही concave mirror, एम एन नाम लिखना है, पी से पोल से ये लाइन जाएगी, ये एफ हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, डबल होता है ना फोकल लेंथ का, इसको थोड़ा सा आगे ले लेते हैं, ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पर है अब आपका ऑब्जेक्ट, यहाँ पर ये आपका ऑब्जेक्ट है। तो फर्स्ट रे वही रूल बताया था, पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, first ray parallel to principal axis. कहाँ से जाती है बच्चों, फोकस से। कहाँ से जाएगी, फोकस से। ओके, सेकंड रे सी से जाएगी, जो नॉर्मली जाएगी, सी से जो जाएगी नॉर्मली जाएगी। तो आप मिरर को थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हैं ऐसे, ये बन जाएगा। तो ये रे जो सी से जाती है ये वापस आ जाएगी बैक, और ये इस डायरेक्शन में मुड़ जाएगी। जहां पर भी दो रे मीट करती है वहीं पर इमेज बनती है, कीप इन माइंड। तो यहां पर इसकी इमेज बन जाएगी ऐसे, ये, ये इस ऑब्जेक्ट की इमेज है, ये ए बी है, ये ए डैश बी डैश, ये इसकी इमेज है। क्लियर समझ में आया ये डायग्राम? सेकंड इसी को कैसे बना सकते हैं, दोनों तरीके से समझिए, दोनों से आपको इजीली लगे वही कर सकते हैं।
ये पी, ये एम, ये एन, ये तो बिल्कुल फैमिलियर हो गया है ना। ये एफ है, ये सी है, है ना। तो ये आपका ऑब्जेक्ट है, तो एक जाएगी parallel to principal axis, okay, focus से गई जी। ये लाइन थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी बन रही है। एक, एक सेकंड रे, सेकंड रे लास्ट वाला केस जो होता था, ये एंगल आई हो जाएगा तो आर पर ही वापस मुड़ जाएगी और यहाँ पर इमेज बन जाएगी। यहाँ पर क्या बन जाएगी इमेज। ये एंगल आई है, ये आर पे मुड़ गई, ये इसकी again image A dash B dash, ये ए है, ये बी है। ओके, तो दोनों रे डायग्राम में से जो सा करेक्ट लगे आपको वो आप बना सकते हैं। अब देखिए पहले इन्फिनिटी था, बियॉन्ड सी, अब सी पर आ जाएँगे। कहां पर आ जाएँगे? सी पर। फिर सी और एफ के बीच में, फिर एफ पर और फिर एफ और पी के बीच में, बस बन गया काम। नेक्स्ट केस क्या, ऑब्जेक्ट कहां पर, कहां पर? सी पर बच्चों, सी पर। सी क्या होता है? सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये तो हमने सर पढ़ा है। तो इसके लिए देखते हैं third case, position of object, position of a object कहां पर? एट सी। कहां पर होगा? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होगा। तो पोजीशन ऑफ इमेज, ये चार बातें ही तो बतानी है। पोजीशन ऑफ इमेज ये भी बनेगा एट सी पर। फिर साइज पे आते हैं, साइज सी सी पर है तो सेम साइज हो जाएगा बच्चा, सेम साइज, सेम साइज। मैंने कुछ क्वेश्चन पूछा था भाई, plane mirror में ध्यान है, बताया नहीं आपने कमेंट में पूछा था ना, plane mirror क्या, क्या बना सकता है? इन्वर्टेड इमेज बताया था ना, क्या बना बता सकते वो बताया नहीं आपने। तो साइज क्या होगा? सेम साइज। और लास्ट में क्या बताना है? नेचर। नेचर वही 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 कौन सा? Real and inverted, real and inverted, real and inverted. Okay, तो यहीं पर साइड में डायग्राम, तो मिरर छाप लेते हैं अपना प्यारा सा। अ, ये आपका मिरर हो गया जी। फिर दूसरा काम, पोल से लाइंस, प्रिंसिपल एक्सिस भी बन गई सर, पी से ये सी बन गया, सी पर ऑब्जेक्ट रख दिया आपने। ओके, तो पहली तो रे पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, टकराने के बाद कहाँ से जाएगी बच्चा पार्टी? फोकस से। देखो ये गड़बड़ कर जाती है ये रे भी, है नहीं, फोकस से जाएगी जी।
अरे ठीक है, नहीं ये थोड़ी सी सही नहीं आ रही है, तो इसको थोड़ा सा दोबारा रीड्रा करेंगे जी। ये बन गई ये फोकस पे। फिर जो फोकस से जाती है, आपको बताया था, वो टकराने के बाद पैरेलल हो जाए भाई, नहीं हो जाती क्या? बेसिक रूल ये इसीलिए तो बताए थे, बेसिक जो रूल्स हैं वो इसीलिए तो बताए थे आपको। यहाँ पर बन जाएगी आपकी इमेज, ये बन गई जी आपकी इमेज। ये रे पर एरो जरूर लगाना है जी, टकराने के बाद कौन सी कहाँ गई है। ये ए डैश हो गया है, ये मान लीजिए पॉइंट ए है, ये बी है, ओके। या इसको ऐसे लिख लें, ये ए है और ये क्या है, बी। ये सी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे तो ऑब्जेक्ट रखा है, यहाँ पर सी है। ये आपका रे डायग्राम हो गया जी तैयार। एम से एन पी, फर्स्ट रे तो वही, पहला रूल तो कॉमन है सभी में, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, टकराने के बाद फोकस से जाएगी, उसके बाद फोकस से जाने के बाद पैरेलल हो जाती है, दोनों जहां पर मीट करेंगी, दो रे जहां पर मीट करेंगी वहीं पर इमेज बनती है। ये तीसरा, अब सी पर आ गए, अब किसकी तरफ चलेंगे, सी और एफ के बीच में, फिर एफ पर और फिर इन दोनों के बीच में। तो नेक्स्ट केस में इसी में काम चल जाएगा ना, ओके, ये उतार लिया है। तो नेक्स्ट केस में इसी में मर्ज कर रहा हूं मैं, कहां पर हो जाएगा object, between C and F. देखिए नेक्स्ट केस है ये फोर्थ, ये सुविधा मेरे पास है जी बस ओनली। पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट कहां पर होगी, between C and F, between C and F. Position of image कहां पर होगी, इमेज की पोजीशन, इमेज की पोजीशन। अब मैंने एक बात बताई थी, जब इन्फिनिटी पे था ना, मान लीजिए मिरर इन्फिनिटी पे, तो मिरर के पास पास रहते हैं, तो जितना ऑब्जेक्ट मिरर के इधर जाता जाएगा इमेज इधर जाती जाएगी। तो बिटवीन सी एंड एफ है, तो पोजीशन ऑफ इमेज कहां पर चली जाएगी, बियॉन्ड सी। ये ध्यान रखें, जैसे ये है ना, ये मान के चलो जितना ऑब्जेक्ट इसकी क्लोज जाता जाएगा इमेज उतनी ही इधर आती जाएगी, बस ये बात ध्यान रखो। जितना ऑब्जेक्ट इधर होगा इधर जाएगा, इमेज इतनी ही इधर आती जाएगी, ये बात ध्यान रखो। जितना ऑब्जेक्ट मिरर के क्लोज इधर जाता जाएगा इमेज इतनी ही इधर आती आएगी, जितना ऑब्जेक्ट इधर आता जाएगा इमेज उतनी ही उधर जाती जाएगी। ओके ओके बच्चा पार्टी। तो between beyond C, beyond C size कैसा होगा, अब एनलार्ज हो जाएगा जी, साइज कैसा हो जाएगा इस केस में, एनलार्ज्ड। एनलार्ज्ड का मतलब क्या होता है भाई, एनलार्ज्ड बड़ी बन जाएगी, रियल और इन्वर्टेड होगी, रियल और इन्वर्टेड। रे डायग्राम देखो दोबारा, वही वही क्या, मिरर एम एन, पी, यही एफ, इसका डबल सी। अब कहां आ गया है ऑब्जेक्ट? ऑब्जेक्ट तो यहां पर आ गया है। तो इसके लिए भी दो मेथड मैं बताऊंगा आपको। एक तो ये है, जब भी ऐसा बनाएं तो पहले सी से एक रे ले लें, हमेशा अच्छा अच्छा बनता है इससे डायग्राम। पहले सी से एक रे गुजार दें ऐसे, ये बात समझ में आ गई। अब यहां पर कहीं ऑब्जेक्ट रख दें आप ऐसे, ध्यान से सुने मेरी बात। पहले एक सी से रे गई, सी से जो रे जाती है आपको बताया था वो टकरा के उल्टी आती है, क्योंकि सी से जो लाइन जाती है वो रेडियस बन जाती है और रेडियस नॉर्मल होती है। ये बेसिक रूल तभी तो सिखाए थे पहले आपको। अब एक रे क्या जानी है, यहां से यहां से जाएगी, यहां पर हम्म, ये यार ठीक, तो यहां से आएगी, टकराने के बाद फोकस से जाती है जी। ऐसा ऐसा सर आपने बता रखा है, ऐसा ऐसा कुछ आपने बताया था। तो ये जो दो रे जहां पर मिल जाएंगी वहीं पर क्या बन जाएगी, इमेज। ये, ये रे डायग्राम देखिए, रे थोड़ी सी सीधी नहीं आ रही है, स्लिप हो जाता है मार्कर। तो आप जब पेन और पेंसिल से बनाएंगे तो जो साइज ऑफ इमेज है वो आपको दिख रहा है clear, A dash B dash बड़ा भी है और रियल और इन्वर्टेड इमेज है। बताने का मतलब क्या था अब आपको कि जब आप कॉपी पेन पर ड्रा करेंगे इनको तो स्केल से नापना है आपने। कैसे कि यही देखें, जैसे आप ये प्रकार से या कोई बैंगल वगैरह लेकर के आप ड्रा कर सकते हैं, बैंगल ज्यादा कर्व नहीं होनी चाहिए। तो आप एक सीधी लाइन ड्रा करेंगे, एम एन लिखेंगे, यहां तक समझ में आ गया। अब इसके ऊपर स्केल रखो बच्चों, जैसे मान लीजिए आपने ये मार्क लगा लिया एक फाइव सेंटीमीटर पर, कितने पर लगा लिया, फाइव सेंटीमीटर पे। तो सी का मार्क कहां पर आएगा, टेन सेंटीमीटर पे आएगा। तो इतना ज्यादा नहीं लगाना आपने, दो से चार का ले लेना। जैसे दो सेंटीमीटर ये ले ली तो चार सेंटीमीटर पे ये आ जाएगा। तो बिल्कुल, बिल्कुल ही परफेक्ट डायग्राम बनते चले जाएंगे आपके। सबसे पहली बात ये ध्यान रखें कि आप जब भी कॉपी पर करें इससे, तो कोई बैंगल वगैरह लेकर के या प्रकार से आप बना सकते हैं, जो कंपास बोलते हैं उसको। तो उसके बाद ये स्केल से नापने आपने दोनों ही दूरी, एफ का भी और सी का भी, ओके। तो ये बन सकता है। इसी को दूसरी तरीके से कैसे बना सकते हैं आप सेम रे डायग्राम को, ये भी सीखें ध्यान से।
सेम रे डायग्राम को ये P अगेन, ये M, ये N, this is F, this is C। Okay, तो ऑब्जेक्ट है हमारा C और F के बीच में। पहला रूल बेसिक वही रहेगा, पैरेलल जाएगी रे, फोकस से मिल जाएगी। ओके, सेकंड जो रे जाएगी वो यहां पर आएगी जी, ऐसे। ये थोड़ा सा सीधा नहीं है, ये एंगल छोटा बन गया है ना, आई बराबर आर होना चाहिए। हाँ, तो ऐसे आएगी ये रे, ये एंगल ये बराबर होने चाहिए, तो यहाँ पर बियॉन्ड सी। ये रे डायग्राम दोनों जो, ए, दोनों ही रे डायग्राम करेक्ट हैं, दोनों से आपको आसान लगे वो आप बना सकते हैं। इसमें ये एंगल आई हो गया है, ये आर, ये रे रिफ्लेक्ट हो गई इधर आई, ये रे इधर गई है और ये इधर आई है। तो दोनों रे को ऐसे एरो जरूर दिखाने हैं। ये दोनों ही रे डायग्राम आइडेंटिकल, दोनों से आपको पसंद आए वो आप बना सकते हैं, इजी लगे वो आप बना सकते हैं। नेक्स्ट केस में अब सी और एफ के बीच आ लिया, अब कहाँ पर आएंगे, एफ पर आएंगे। तो एफ पर गैस कर सकते हैं आप कहाँ पर इमेज बनेगी। पहले केस में कहाँ पर था ऑब्जेक्ट, इन्फिनिटी पर, इमेज कहाँ पर, फोकस पर। अब ऑब्जेक्ट फोकस पर रख दे, इमेज कहाँ पर जाएगी बच्चों, ऑब्वियस वाई इन्फिनिटी पे। अरे रिवर्स केस नहीं हो गया आ गया। अरे बच्चों पहले जो बेसिक रूल उसमें भी तो यही बताया है, जो रे पैरेलल गई थी प्रिंसिपल एक्सिस के, वो कहां से गई, टकराने के बाद रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से गई है ना, और जो फोकस से जाती है वो टकराने के बाद पैरेलल हो जाती है, यही तो बात है। फिर नेक्स्ट केस में क्या पढ़ लेंगे, Position of object, position of object कहां पर होगी, एट एफ पर, फोकस पर होगी। Position of image, position of image at infinity, at infinity. Infinity का मतलब है भाई अनंत पर, अनंत का मतलब होता है थोड़ी दूर बन जाएगी, अमेरिका जाकर नहीं बनेगी कदे ना सोचो, ठीक है। Position of image at infinity, उसके बाद आता है साइज, तो हाईली एनलार्ज्ड होगी जी, कैसी होगी, हाईली एनलार्ज्ड, हाईली एनलार्ज्ड। और लास्ट में वही नेचर रियल एंड इन्वर्टेड होगी जी, real and inverted, real and Inverted, real and inverted image होगी, हाईली एनलार्ज होगी, position of image at infinity पर बनेगी, position of object at F पर होगी। तो डायग्राम हाँ यहाँ पर भी बना सकते हैं आप, जगह है, दिखाई दे जाएगा आपको। ये पॉलिश के लिए है जी, ये जो ड्राइंग से बना रहे हैं ना बाहर पत्ते से लगा हुए हैं, ये पॉलिश, इसका मतलब क्या है, इस साइड पॉलिश सरफेस है, इस साइड क्या हो रखी है, polish. M N P, this is मान लीजिए F, this is C. Okay, अब यहां पर है ऑब्जेक्ट, फोकस पर है, तो फर्स्ट रे वही उसी वाला काम करना आपने, सी से जाएगी तो वापस आएगी, यहां पर ऑब्जेक्ट रख दें आप, आप यहां पर ऑब्जेक्ट रखें हम, तो सबसे अच्छा रूल है ये, तो ये पीछे आएगी back. Okay, second ray again parallel जाएगी, टकराने के बाद फोकस से जाएगी। तो ये दो दोनों रे हैं, ये आगे इन्फिनिटी पर मिलती हुई प्रतीत होंगी, एट इन्फिनिटी, यहां पर लिखना है आपने एट इन्फिनिटी, अनंत पर मिलती हुई प्रतीत होंगी। ये रे डायग्राम इस केस के अंदर बनेगा जब ऑब्जेक्ट आपका फोकस पर है तो। क्लियर समझ में आया? सी से जो रे जाती है हमेशा सीधी जाती है, क्योंकि सी सेंटर होता है, सेंटर से जो पास होगा वो नॉर्मल बन जाएगा सरकमफ्रेंस पे, तो वो स्ट्रेट जाएगी। जो parallel to principal axis focus से जाती है। ये सिंपल सा रे डायग्राम है इसका, और मुझे विश्वास है ये समझ में आ गया होगा। और लास्ट केस यही बच गया है बिटवीन पी एंड एफ, जब ऑब्जेक्ट को मिरर के बिल्कुल क्लोज ले जाएंगे, जब ऑब्जेक्ट को मिरर के बिल्कुल क्लोज ले जाएंगे, जैसे यही है ना, अभी इसके अंदर वर्चुअल इमेज बनेगी। क्या बनेगी? जो ये मार्कर दिखाई दे रहा है ना आपको, तो वर्चुअल इमेज। तो लास्ट वाला केस यही है इसका। तो पोजीशन ऑफ जो ऑब्जेक्ट होगी between P and F, between P and F, तो position of image, position of image होगी आपकी behind the mirror, behind the mirror, mirror के पीछे। ये कैसे हो सकता है सर? अरे वर्चुअल इमेज plane mirror में भी तो ऐसे ही बनती है। साइज कैसा होगा? एनलार्ज्ड होगी, हाईली नहीं होगी, बस एनलार्ज्ड होगी। कैसी होगी? एनलार्ज्ड। और अब की बार नेचर बदलेगा, इसमें आएगी वर्चुअल एंड इरेक्ट। कैसी इमेज बनेगी? Virtual and erect.
तो ये अकेला मिरर ऐसा है जो वर्चुअल इरेक्ट इमेज बनाता है और एनलार्ज बनाता है। वर्चुअल इरेक्ट तो जो अभी रहता हमारा कॉन्वेक्स वो बनाता है, लेकिन वो हमेशा डिमिनिश इमेज बनाएगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता स्पेशली, ऐसा मिरर कौन सा है जो वर्चुअल इरेक्ट और एनलार्ज इमेज बनाता है? तो कॉन्वेक्स है जी वो, सॉरी कनकेव है वो। कौन सा है? मेरी बात ध्यान से दोबारा सुने, जो कॉन्वेक्स है ना वो भी बनाता है हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट, लेकिन वो डिमिनिश इमेज बनाता है। कैसे बनाता है? डिमिनिश। अगर एग्जाम में ये पूछेगा उस मिरर का नाम बताइए जो वर्चुअल इरेक्ट बना रहा हो और एनलार्ज भी हो इमेज, यानी कि बड़ी हो साइज में, तो वो कौन सा spherical mirror होता है? कनकेव। कौन सा होता है? कनकेव। ये पूछता है एग्जामिनर। ओके, तो इसके लिए इमेज फॉर्मेशन देखते हैं, लास्ट था, कैसे बनेगी। ओके, ये देख लीजिए, इसके भी सभी के दो दो केसेज हैं, इसमें भी दो तरीके से बता दूंगा, दोनों सा भी करेक्ट अच्छा लगे आपने, करेक्ट तो दोनों ही है, आसान लगे ठीक लगे वो देख लेना जी। ये पोल हो गया है, तो M N, this is F and this is C double, तो यहां पर है आपकी बार ऑब्जेक्ट। ओके, तो इसके दो तरीके कैसे हैं, एक तो आप सी से भी इमेज बना सकते हैं, क्या, क्योंकि रे दो नहीं है, एक तो जैसे ये बना लिया आपने, अब ये कैसी जाएगी, सीधी जाएगी जी, ऐसे ऐसे जाएगी। एक क्या बना सकते हैं, सीधा यहां से गई, यहां से आ गई, ये आई है, ये आर है। ओके, ठीक है जी, तो ये दोनों बैकवर्ड बढ़ाने पर ऐसे यहां पर मिल गई हैं, वर्चुअल इमेज है जी। वर्चुअल क्यों? डॉटेड लाइन, देखिए इनकी सिग्निफिकेंस है, अगर आपने सॉलिड बनाई तो रॉन्ग है, क्योंकि सॉलिड इमेज जो होती है वो रियल होती है। ये डॉटेड लाइन जो मान लीजिए ऑब्जेक्ट ए बी है आपका, ए डैश बी डैश है, तो ये वर्चुअल इमेज को दिखा रहा है जी। ए डैश बी डैश क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? वर्चुअल इमेज, यानी कि ये रे एक्चुअली में अपीयर्स हो रही है, एक्चुअली मीट नहीं है, अपीयर्स टू मीट। क्या है? अपीयर्स टू मीट, मिलती हुई प्रतीत हो रही है, अपीयर्स टू मीट। ओके, तो इसी को सेकंड वे में कैसे बना सकते हैं ये देखें, This is P, ये M N mirror, this is focus and centre of curvature C. तो यहाँ से रे जाएगी, पैरेलल के बाद फोकस से जाएगी। ये ध्यान दें, ये कहने का मतलब ये नहीं है ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर गई है, उसके ऊपर से है रे, जा सकती है। ओके, तो सेकंड रे यहाँ से ऐसे जाएगी, ये एंगल आई है आपका और ये एंगल आर है। अगेन इसको आगे एक्सटेंड करें, ये पॉइंट पी था आपका, इन दोनों रेज को जब बैकवर्ड आगे हम एक्सटेंड करेंगे तो they appears to meet at point A dash B dash. ये ऑब्जेक्ट है आपका ए बी। देखिए यहाँ पर भी दो रे ही, करोड़ों रे चल रही हैं, इसीलिए हम सी से, इस, इस केस में भी ये भी रे है, इस केस में सी वाली भी रे है, क्योंकि करोड़ों बिलियन और लाखों रे चलती हैं, एक थोड़ी रे निकलती है ना ही दो निकलती। ये तो स्पेसिफिक कोई डायग्राम दिखाने के लिए कहां पर मीट हो रही है रे एक्चुअली में, वहीं पर आपकी इमेज बनती है। इमेज बनती ही क्यों है, इमेज बनती क्यों है? क्योंकि रे मीट करती है ना जाकर के, और रे मीट करेंगी वहीं पर इमेज बन जाती है ए डैश बी डैश। यहाँ पर रे ये अपीयर्स टू मीट है, लास्ट केस है, तो वर्चुअल इमेज बनी हुई है यहाँ पर, और इरेक्ट भी है। तो ये ही एक ऐसा मिरर है कनकेव spherical mirror जो वर्चुअल इरेक्ट के साथ साथ एनलार्ज्ड इमेज भी बनाता है। तो ये लास्ट छह, सॉरी ये छठा केस था बच्चों, सिक्स केस। देखिए छह केस मैं एक बार समराइज कर रहा हूं। पहला ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर था, ये पोजीशन ऑब्जेक्ट दिखा रहा हूं मैं, फिर बियॉन्ड सी, फिर एट सी, फिर between F and C, between F and C, फिर एट एफ, और लास्ट में बिटवीन पी एंड एफ। ये छह केसेस पढ़े हैं आपने वन बाय वन।